आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे शुड का प्रयोग कहाँ करना चाहिए और should have to का प्रयोग कहाँ करना चाहिए। जब सेंटेंस के लास्ट में चाहिए वर्ड आए तो आप शुड का प्रयोग करिए, और जब सेंटेंस के लास्ट में चाहिए ही शब्द प्रयोग किया जाए तो आप should have to का प्रयोग करिए। यहाँ पर एक बात सबसे पहले क्लियर होनी चाहिए कि सब्जेक्ट कुछ भी हो, सिंगुलर हो, प्लूरल हो, सब्जेक्ट फर्स्ट पर्सन हो, सेकंड पर्सन हो, थर्ड पर्सन हो, किसी का नाम हो, आप बेझिझक शुड का प्रयोग करिए या तो should have to का प्रयोग करिए। अब एक एक करके हम देखेंगे इनका प्रयोग कैसे करना है। सबसे पहले हम देखते हैं एग्जाम्पल्स। एग्जाम्पल्स देखते हैं शुड के एग्जाम्पल्स और देखते हैं should have to के एग्जाम्पल्स कैसे होंगे। शुड वाले वाक्य कुछ इस तरीके से होंगे, तुम्हें उससे बात करनी चाहिए। और should have to का जिनमें प्रयोग करना है उनके वाक्य कुछ इस प्रकार से होंगे, तुम्हें उससे बात करनी ही चाहिए। यहाँ पर दोनों में क्या डिफरेंस हो रहा है, जिसमें आपको शुड का प्रयोग करना है उसके लास्ट में सिर्फ चाहिए शब्द आ रहा है, जबकि जिसमें आपको should have to का प्रयोग करना है उसके लास्ट में करनी ही चाहिए, करना ही चाहिए, कुछ इस प्रकार से लास्ट खत्म होगा। नेक्स्ट देखते हैं, थोड़ा सा और क्लियर करते हैं। हमें एग्जाम की तैयारी करनी चाहिए, करनी चाहिए, यहाँ हमें शुड का प्रयोग करना है, जबकि हमें एग्जाम की तैयारी करनी ही चाहिए, यहाँ पर आपको should have to का प्रयोग करना है। इसी प्रकार से तुम्हें मेरी बात माननी चाहिए, तुम्हें मेरी बात माननी ही चाहिए। तो आपने देखा होगा कि इन दोनों सेंटेंसेस में क्या-क्या डिफरेंस है। शुड का प्रयोग किस सेंटेंस में करना है ये भी आपका क्लियर हो गया है, should have to का प्रयोग किस सेंटेंस के साथ करना है ये भी आपका क्लियर हो गया है। अब हम इसको ट्रांसलेट करके देखते हैं। सबसे पहले देखते हैं अफर्मेटिव सेंटेंस अर्थात सिंपल सेंटेंस। सिंपल सेंटेंस की संरचना कैसी होगी, पहले सब्जेक्ट लिखेंगे, उसके बाद में शुड लिखेंगे, उसके बाद में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट आएगा। एक बार एक बार हम फिर से देखते हैं, तुम्हें उससे बात करनी चाहिए। अगर यहाँ पर देखिए सेंटेंस के लास्ट में चाहिए आ रहा है तो आप शुड का प्रयोग करेंगे। तुम्हें, तुम्हें की इंग्लिश होगी यहाँ पर you, you should talk to him. हमें एग्जाम की तैयारी करनी चाहिए, we should prepare for exam. Next, तुम्हें मेरी बात माननी चाहिए, you should obey मी। उसे यह चैप्टर तैयार करना चाहिए, he should learn this chapter. दीपिका को मुझसे मिलना चाहिए, दीपिका should meet me. उसे ये सब बात समझनी चाहिए, she should understand this. एक बात आपको अगर थोड़ा सा कंफ्यूजन हो रही हो, आप सोच रहे होंगे कि यहाँ पर तुम्हें के लिए यू आया जबकि तुम के लिए यू आता है, तो मैं आपको बताने देना चाहता हूँ कि एक बार आप प्लीज़ पर्सनल प्रोनाउन में जाकर के केसेस को पढ़ें, आपका ये डाउट क्लियर हो जाएगा। इसके लिए मैं आपको आ, लिंक दे दूंगा। नेक्स्ट हम देखते हैं should have to का प्रयोग कैसे करना है। अफर्मेटिव सेंटेंस में should have to के सेंटेंस की संरचना कैसे होगी। सबसे पहले आप सब्जेक्ट लिखेंगे, सब्जेक्ट के बाद में आप शुड प्लस उसके बाद have to का प्रयोग करेंगे, उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और ऑब्जेक्ट। अब यहां पर हम देखते हैं तुम्हें, तुम्हें की इंग्लिश आपको कंफर्म हो गया होगा यू।
You should have to talk to him, तुम्हें उससे बात करनी ही चाहिए। यहाँ पर एक चीज़ आपको ये मैं बता देना चाहता हूँ कि ये डेली यूज़ के सेंटेंसेस हैं। हम इन सेंटेंसेस को अपने रोज़मर्रा की ज़िंदगी में बोलते हैं, लेकिन बात यह है कि हम कभी ध्यान नहीं देते हैं। अगर एक बार आप इन सेंटेंसेस को समझ लेंगे तो आपको दिन के जो भी सेंटेंसेस बोलने होंगे उसमें आसानी होगी और साथ में आपको इसके स्ट्रक्चरल ग्रामर पता चल जाएंगे। हमें एग्जाम की तैयारी करनी ही चाहिए। We should have to prepare for exam. तुम्हें मेरी बात माननी ही चाहिए। You should have to obey me. उससे ये चैप्टर तैयार करना ही चाहिए। He should have to learn this. दीपिका को मुझसे मिलना ही चाहिए। Deepika should have to meet me. उससे ये सब बात समझनी ही चाहिए। She should have to understand this. अब इसका हम निगेटिव देखेंगे। Negative Sentence को समझने के बाद हम Interrogative Sentence देखेंगे, इसलिए प्लीज इस वीडियो को आप पूरी देखिए। Negative Sentence में क्या है कि पहले हम सब्जेक्ट लगाएंगे, उसके बाद में should, और should के बाद में नॉट को अप्लाई करेंगे। Should के बाद में नॉट लगाएंगे, उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और ऑब्जेक्ट जैसे के तैसे कर देना है। तुम्हें उससे बात नहीं करना चाहिए। You should not talk to him. हमें एग्जाम की तैयारी नहीं करनी चाहिए। We should not prepare for exam. तुम्हें मेरी बात नहीं मानना चाहिए। You should not obey me. उसे यह चैप्टर नहीं तैयार करना चाहिए। He should not learn this chapter. दीपिका को मुझसे नहीं मिलना चाहिए। Deepika should not meet me. और आगे देखिए, उसे ये सब बात नहीं समझनी चाहिए। She should not understand this. अब ये सेंटेंस हमने should के साथ समझा था, अब यहाँ पर हम should not have to के साथ समझेंगे। तो अब बिल्कुल सेम है, आपको बस वही करना है कि सबसे पहले सब्जेक्ट लिखना है, फिर उसके बाद में should लगाना है, should के बाद में आपको नॉट लगाना है, उसके बाद have to. यहाँ बिल्कुल आपको क्लियर होनी चाहिए बात कि पहले आप should लगाएंगे, फिर नॉट लगाएंगे, फिर उसके बाद have to लगाएंगे। कहने का मतलब तात्पर्य क्या है, should और have to के बीच में नॉट आएगा। तुम्हें उससे बात करनी ही नहीं चाहिए। You should not have to talk to him. Next क्या है, हमें एग्जाम की तैयारी करनी ही नहीं चाहिए। We should not have to prepare for exam. Next, तुम्हें मेरी बात माननी ही नहीं चाहिए। You should not have to obey me. Next क्या है, उसे ये चैप्टर तैयार करना ही नहीं चाहिए। He should not have to learn this chapter. दीपिका को मुझसे मिलना ही नहीं चाहिए। Deepika should not have to meet me. Last sentence क्या है इसका, उसे ये सब बात समझनी ही नहीं चाहिए। She should not have to understand. अब हमने Negative Sentence समझे, Negative Sentence के बाद हम क्या समझेंगे, Interrogative Sentence. Interrogative Sentence में क्या है, सिंपल इंटरोगेटिव है, जिस ये सेंटेंसेस क्या से स्टार्ट हो रहे हैं। फिर से आप यहाँ पर क्लियर करिए, ये सेंटेंसेस क्या से स्टार्ट हो रहे हैं। जब हिंदी सेंटेंस में क्या सबसे पहले आए तो आपको सिंपली क्या करना है, आपको सिंपली जो उसकी हेल्पिंग वर्ब है सेंटेंस को उसके हेल्पिंग वर्ब के साथ ही स्टार्ट करना है। बिल्कुल ये हर जगह आप ये नियम लागू करके देखें, बिल्कुल सही है। सबसे पहले आपने लिखा है should, should के बाद में सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद में वर्ब प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। क्या मुझे उससे बात करनी चाहिए, should I talk to him. Next, क्या हमें एग्जाम की तैयारी करनी चाहिए, should we prepare for exam. क्या मुझे तुम्हारी बात माननी चाहिए, should I obey you. क्या उसे ये चैप्टर तैयार करना चाहिए, should he learn this chapter. क्या दीपिका को उससे मिलना चाहिए, should दीपिका मीट हिम। क्या उसे ये सब बात करनी चाहिए, should he talk all these. अब हम क्या पढ़ेंगे, अब हम Interrogative Sentence पढ़ेंगे should have to वाले। Should have to वाले में क्या करना होगा, उसी तरीके से सबसे पहले आप should से स्टार्ट करेंगे, should लगाएंगे प्लस सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद में आप क्या करेंगे, have to plus verb की फर्स्ट फॉर्म एंड ऑब्जेक्ट। करके देखते हैं, क्या मुझे उससे बात करनी ही चाहिए, should I talk to him. क्या हमें एग्जाम की तैयारी करनी चाहिए, should we have to prepare for exam. क्या तुम्हें, क्या मुझे तुम्हारी बात माननी ही चाहिए, should I have to obey you. क्या उसे यह चैप्टर तैयार करना ही चाहिए, should he have to learn this chapter. क्या दीपिका को उससे मिलना ही चाहिए, should Deepika have to meet him. Next है, क्या उसे ये सब बात करनी ही चाहिए, should she have to talk all these. इसको मैं एक प्रकार से एक नया सेंटेंस के साथ बोलता हूं, क्या आपको ये चैनल सब्सक्राइब करना ही चाहिए, should you have to subscribe this channel. Yes, so please don't forget to subscribe and share this channel. Thank you for watching.